Hello students, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर में आपने इंट्रोडक्शन पढ़ा थ्री फेज का कि थ्री फेज आपका कैसे होता है, कैसे सिंगल फेज से थ्री फेज में किया जाता है और क्या-क्या उनमें फेज डिफरेंस रहता है। ठीक है, फिर आपने पढ़ा वहां पे स्टार और डेल्टा कनेक्शन के बारे में। अब मैं आपको इस लेक्चर के अंदर बताने जा रहा हूं what is the relation between line voltage and phase voltage and line current and phase current. ठीक है, तो एक एक करके हम पढ़ेंगे लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज को, आ, मतलब कैसे रिलेट होते हैं आपके, पहले स्टार के केस में फिर आपका डेल्टा के केस में। तो फर्स्ट आपका आता है इसमें relationship between, relationship between, relationship between, between line voltage, line voltage and phase voltage and phase voltage and line current and phase current and phase current. ठीक है, कहां पे? In star connection. पहले हम Star connection के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, फिर आपका पढ़ेंगे डेल्टा कनेक्शन के बारे में। तो Star connection के बारे में जितनी भी चीजें हैं आपकी, जैसे पावर आपकी हो गई, क्या होती है पावर आपकी, कैसे होती है, कैसे आपकी लाइन वोल्टेज होती है, कैसे आपका करंट होता है, कैसे आपकी एपरेंट पावर होती है या फिर आपकी टोटल पावर आपकी होती है, इन सबको हम एक एक करके आपका एनालिसिस करेंगे, एक एक करके आपका स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसके अंदर आपका देखते हैं कि रिलेशनशिप आपकी कैसे होती है। तो पहले हम इसके अंदर आपका बनाएंगे स्टार का डायग्राम। तो देखो स्टार के अंदर आपका क्या होता है, स्टार के अंदर मैंने आपको बताया था हम क्या लेते हैं, कोयल को आपका ले लेते हैं। ठीक है, ये आपका मान लीजिए कोयल है, एक फेज आपका ये हो गया, एक फेज आपका ये है और एक फेज आपका ऐसे है। ये तीन फेज का आपका सिस्टम है। ठीक है, ये थ्री फेज का सिस्टम है भाई। यहां से आपने इसको ऐसे लिया और एक आपने लिया न्यूट्रल। ठीक है, आपने यहां पे प्रोवाइड कर दिया है क्या, न्यूट्रल, this is neutral. ठीक है, न्यूट्रल आपका वहां पे होगा जहां पे तीनों आपके मीट करेंगे। तो यहाँ पे हम न्यूट्रल बना सकते हैं स्टार के केस में, डेल्टा के केस में हम हमारा न्यूट्रल नहीं बन पाता है, तो इसीलिए हम स्टार के केस में न्यूट्रल बनाते हैं। तो देखो इसको आपने मान लिया this is R, this is, this is B और this is Y. ठीक है, तो यहां से अब देखो दो तरीके की आपकी फेज सीक्वेंस होती है, कौन कौन सी, एक तो आपकी होती है आर बी वाई, ठीक है, और एक आपकी होती है आर वाई बी। ठीक है, इसका मतलब आपका क्या होता है, आर बी वाई का मतलब आपका क्या हुआ कि सबसे पहले इसका मतलब आपका हुआ क्या, इसका मतलब आर के 120 डिग्री के बाद में, 120 डिग्री के बाद में आपका बी आएगा और इसके 120 डिग्री के बाद में आपका क्या आएगा, वाई आपका आएगा। ठीक है, और इसका मतलब आपका क्या होता है, आर के 120 डिग्री के बाद में आपका पहले आपका आएगा वाई और फिर इसके 20 डिग्री के बाद में आपका क्या आता है, बी। ठीक है, तो ये आपकी होती है दो तरीके की फेज सीक्वेंस। ठीक है, इसको बोलते हैं phase sequence R B Y या फिर हम बोले आर वाई बी। तो देखो आपने यहाँ पे इस तरीके से बना दिया। अब इसको हम बोलते हैं यहाँ से, इसको हम बोलेंगे we are और न्यूट्रल के बीच की वोल्टेज। ये मैंने आपको पहले बताया, फिर से आपको बता रहा हूँ क्योंकि हमें अब इसका फेजर एनालिसिस करना है और रिलेशनशिप देखना है। और इसको हम बोलेंगे ये जो है आपकी this is R B और एन, ठीक है, ये आर वी बी एन है सॉरी, और इसको हम बोलते हैं what is this, this is V Y N, ठीक है, इस तरीके से। तो ये आपकी हो जाएंगी तीनों वोल्टेज, ये आपकी वी आर एन, ये वी बी एन और ये आपका वी वाई एन, ठीक है, या फिर इसको हम बोल सकते हैं वी आर, ठीक है, इसको मैं बोल सकता हूं वी बी और इसको मैं बोल सकता हूं वी वाई, ठीक है, इस तरीके से। तो इन तीनों को आपका बोलेंगे आ, आ, इस तरीके से V R, V B and V Y. अब दूसरा, ये तो है आपकी कौन सी वोल्टेज, ये सारी की सारी आपकी कौन सी है भाई, ये है आपकी फेज, ये भी आपकी कौन सी वोल्टेज है, फेज वोल्टेज है, ठीक है, ये फेज वोल्टेज है, ये भी फेज वोल्टेज है और ये भी आपकी कौन सी वोल्टेज है, this is also phase voltage, ठीक है, ये फेज वोल्टेज है। फेज का मतलब होता है कि एक तो आपकी लाइन हो और दूसरा आपका न्यूट्रल हो। तो जो आपकी वोल्टेज होती है लाइन और न्यूट्रल के बीच में, लाइन और न्यूट्रल के बीच में, उसको आपका बोलेंगे फेज वोल्टेज। और लाइन वोल्टेज आपकी क्या होती है, दो लाइंस के बीच की वोल्टेज को बोलते हैं लाइन वोल्टेज। तो यानी कि हम यहां से इसको आपका बोलेंगे what is this, this is V R Y, ये आपकी कौन सी वोल्टेज है, ये आपकी है लाइन वोल्टेज, और इसको हम लिखेंगे we are minus का वी वाई, ठीक है। सिमिलरली इसको हम बोलेंगे वी बी वाई बोल सकते हैं, ये वी वाई भी बोल सकते हैं अकॉर्डिंग टू कनेक्शन। तो यहां से अगर मैं इसको बोलता हूं वी बी वाई, तो इसको हम लिखेंगे this is equal to V B minus का वी वाई, ठीक है। इस तरफ इसकी एरो कर देंगे, जो आपका हाइयर होता है उसकी तरफ हम एरो रखते हैं, जैसे यहाँ पे आपका हाइयर है तो इसकी तरफ आपका एरो रखेंगे, और एक आपका यहाँ पे इन तीनों के बीच में आपकी हो जाएगी this is called V R B या फिर वी बी आर आपको बोल सकते हो, वी आर बी आप बोल दीजिए या फिर वी बी आर, ठीक है। इसको हम बोलेंगे वी आर माइनस का वी बी, ठीक है। तो ये आपकी हो गई तीनों वोल्टेजेस, ठीक है। ये आपकी सॉरी ये आपकी लाइन वोल्टेजेस हैं और ये आपकी कौन सी वोल्टेज है, फेज वोल्टेज है। अब ऐसे ही आपका लाइन करंट और फेज करंट भी होता है आपका। तो देखो यहां पे जो करंट आपका आएगा इसको बोलेंगे, जो आपका फेज के अंदर जा रहा है इस करंट को बोलेंगे I R current, इस करंट को आपका बोलेंगे आई बी करंट और इस केस करंट को आपका बोलेंगे आई वाई करंट, ठीक है। अब देखो यहां से जो करंट आपका जा रहा है किसके अंदर, फेज के अंदर, ठीक है। फेज के अंदर जो आपका करंट जा रहा है ये करंट आपका क्या होगा, ये करंट आपका वही है जो आपका लाइन करंट है, यानी कि यहां से इसको आपका कौन सा करंट बोलते हैं, फेज करंट, या फिर स्टार के केस में इसी करंट को हम बोलते हैं लाइन करंट, यानी कि फेज के अंदर जो करंट जाता है वो लाइन से आता है आपका। डेल्टा केस में ऐसा नहीं होता, तो डेल्टा केस में अलग से देखेंगे, पहले इसके केस में इस एनालिसिस कर लेते हैं।
आई बी ये आपका कौन सा करंट है, फेज करंट है, और ये किसके बराबर है, ये आपका लाइन करंट के बराबर है, क्योंकि ये लाइन में से आपका आ रहा है, यहाँ लाइन से आपका आ रहा है, तो लाइन आपकी ये होगी और ये आपका क्या होगा, फेज, ठीक है। यहाँ से ये आपका क्या है, फेज, ये आपका क्या है, फेज। तो फेज के अंदर भी यही करंट जा रहा है जो लाइन के अंदर आ रहा है। तो ये आपका हो गया स्टार के बारे में पूरा। अब इसका हम बनाते हैं फेजर डायग्राम, वो फेजर से आपका समझेंगे कि कैसे आपका ये सब कुछ वैलिड है। तो देखो यहां से अगर मैं बनाऊं भाई सबसे पहले आपका क्या, सबसे पहले रेफरेंस, तो रेफरेंस किसको लेंगे, रेफरेंस हम जनरली लेते हैं किसको, वी आर को, क्योंकि आपने लिखा था कि वी आर आपका क्या है, this is equal to V angle zero degree, V B this is equal to V angle minus का 120 डिग्री, और V Y this is equal to V angle plus 120 degree, ठीक है। या फिर हम इसको बोलें वी एंगल क्या था आपका, माइनस का 240 डिग्री था। तो इसका फेजर के बारे में मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन आपको लास्ट लेक्चर के अंदर भी बताया था, अब यहाँ पे फिर से उसको लेते हैं। तो देखो यहाँ पे इसका फेजर बना लेते हैं, ये आपका हो गया। यहाँ से इसको मान लीजिए आपने बनाया this से this is we are, ये आपका क्या है, this is V R. V R आपका किसके बराबर है, वी एंगल जीरो डिग्री के बराबर है। फिर उसके बाद में आपका नेक्स्ट क्या है, इसके 120 डिग्री के बाद में यहां से देखो ये आपका वी आर इस तरफ है तो इसको भी आपने इस तरफ बनाया। फिर उसके बाद में वी बी है तो यहां पे हम इसके 120 डिग्री के बाद में आपका क्या बनाएंगे, से this is V B, so this is V B, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा वी बी। और फिर इसके 120 डिग्री के बाद में यहां पे आपका क्या बनाएंगे हम, यहां पे आपने बना दिया क्या, वी वाई, ठीक है। तो ये आपने बना दिए हैं we are, V B और वी वाई. और आपने बताया यहां पे आपका कितना है, this angle is 120 degree और माइनस का है आपका ये। यहां पे ये वाला आपका एंगल कितना है, this is minus का 240 लिखें इसको, या फिर हम इसको लिख दें कितना, प्लस का 120 डिग्री, ठीक है। ये आपके हो गए कित-, कितना, कौन कौन से आपके V R, V B and V Y. अब इसके बाद में हमें क्या बनानी है, यहां से लाइन वोल्टेज निकालनी है। हमें क्या निकालनी है यहां से, लाइन वोल्टेज, ठीक है। तो लाइन वोल्टेज सबसे पहले हमें क्या निकालनी है, V R B. V R B इसको मैं कैसे लिख सकता हूं, देखो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, वी आर बी को मैं लिख सकता हूं भाई V R B this is equal to V R minus का वी बी। चलिए इसको थोड़ा सा यहाँ पे, आ, यहाँ अलग से बनाते हैं। वी आर बी आपका कितना है, वी आर बी को मैं लिख सकता हूँ वी आर माइनस का वी बी, ये हाइयर पे है और ये लोअर पोटेंशियल पे है। So this is equal to, इसको और कैसे लिख सकते हैं, इसको मैं ऐसे भी कर सकता हूं वी आर प्लस माइनस का वी बी, ठीक है। इसको मैं प्लस का साइन लिया, माइनस का वी बी, बात वही है आपकी we are minus V B, और ये आपका किसके बराबर रहेगा, वी आर बी के बराबर रहेगा। अब देखो यहां पे वी आर तो है आपका, लेकिन वी बी माइनस का नहीं है, तो माइनस का कहां पे आएगा, यानी कि ये आपका प्लस का है, this is plus, this is also plus and this is also plus. V B minus का आपका आएगा इसके ठीक अपोजिट में, यानी कि यहां पे।
यहाँ पे हम इसको बना सकते हैं और ये आपका क्या रहेगा, this is minus का वी बी, ये आपका क्या आ जाएगा, माइनस का वी बी आपका आ जाएगा, ठीक है। अब हमें इन दोनों का सम बनाना है और वो किसके बराबर होना चाहिए, वी आर बी के बराबर होना चाहिए, यानी कि वी आर का phasor plus minus V B का फेजर। तो यहाँ पे हम बना लगाते हैं आपका लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम का मतलब आपका क्या हुआ, ये आपका अगर वी आर यहाँ पे है तो इसके पैरेलल में हम यहाँ पे क्या बना सकते हैं, वी आर. देखो ऐसे, ये आपका ऐसे, this is also called V R, इसको भी हम क्या बोलेंगे, वी आर. तो ये आपका क्या हो जाएगा, this is also V R, ठीक है। ये भी आपका क्या है, वी आर है। अब यहां से इसके पैरेलल में हम यहां पे बना देते हैं, भाई हम इसको अगर आपने वी बी बोला है तो ये भी आपका क्या है, वी बी है। और इनका जो आपका रिजल्टेंट आएगा इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे this is called, what is this, this is जो रेड वाला आपने बनाया वी आर बी, ये आपका क्या है, वी आर बी है आपका। तो ये आपका हो गया पहला फेज, ठीक है। ये आपका कौन सा फेज हो गया, पहला फेज, ठीक है। अब देखो यहां पे ये वाला जो एंगल है आपका, ये है आपका प्लस का 120 डिग्री। तो ये वाला जो आपका एंगल आएगा, ये वाला एंगल आपका कितना हो जाएगा, this is 60 degree, बिल्कुल एग्जैक्ट मिड से जाएगा आपका ये माइनस का। और यहां से ये आपका कितना हो गया, this is called 30 degree, ये आपका कितना हो गया, 30 डिग्री, ठीक है। तो इसको बोलेंगे आपका 30 डिग्री। ये आपका हो गया पहले के केस में। अब दूसरा आपका आते हैं सेकंड आपका। तो सेकंड के केस में आपने क्या लिखा, वी बी वाई, ठीक है, वी बी वाई, इसका मतलब वी बी माइनस का वी वाई। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, V B Y, V B Y, this is equal to V B minus का वी वाई, और इसको मैं कैसे करूंगा, वी बी प्लस माइनस का वी वाई, ठीक है। तो यहां से अब हमें वीबी तो है हमारे पास में, लेकिन माइनस का वी वाई नहीं है, तो वी वाई ये प्लस है तो माइनस इसका ठीक अपोजिट में आएगा, तो यहां से इसके अपोजिट में बना देते हैं इसे, this is this, this is minus का वी वाई, ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस का वी वाई आपका आ जाएगा। और इन दोनों का रिजल्टेंट, इसको थोड़ा सा और आगे एक्सटेंड करते हैं, इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा, यानी कि लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से इससे इसके पैरेलल में यहाँ पे और इसके पैरेलल में यहाँ पे ऐसे, ठीक है। तो यहां से इसका पैरेलल में आपका क्या आएगा, नेक्स्ट आपका आ जाएगा वी बी वाई। तो यहां से हम इसको बना सकते हैं भाई V B Y, so this is V B और यहां पे वाई, ठीक है। तो यहां पे फिर से ये आपका क्या है, this is again this is 60 degree, ये आपका 60 डिग्री है, तो ये आपका कितना है, this is 30 degree, ये आपका कितना हो जाएगा 30 डिग्री, ठीक है। तो ये आपका हो गया नेक्स्ट। तो दो आपका लाइंस हम बना चुके हैं, एक लाइन आपकी वी आर बी वाली, ठीक है, और एक आपका वी बी वाई, एक आपका बचा है कौन सा, वी आर वाई, इसको हम लिख लेते हैं भाई वी why are है ये आपका, ठीक है। कंटिन्यूअस आपका करते हैं, देखो कंटिन्यूअस का मतलब आपका क्या हुआ, पहले आपने वी आर बी लिया, फिर वी बी वाई लिया, अगला नेक्स्ट आपका, फिर आपका क्या आएगा, वाई आ रहा है तो वी why are लेंगे। तो इस बार इसको हम कर लेते हैं यहाँ पे वी why are, ठीक है, V Y R, this is V Y R, और यहां से इसको हम लिखते हैं वी वाई और ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस का वी बी, माइनस का आपका क्या है, वी बी है। तो नेक्स्ट को हम यहाँ पे लिखेंगे, नेक्स्ट आपका क्या आएगा, this is V Y R, V Y R, so this is equal to V Y minus का आपका क्या आ जाएगा, we are, और ये आपका किसके बराबर रहेगा, this is equal to V Y plus minus का आपका क्या है, we are, ठीक है, ये आपका आ जाएगा नेक्स्ट। तो अब यहां से हमारे पास में वी वाई है, अब हमें बनाना है माइनस का we are, तो माइनस का we are इस बार आपका फिर से कहां पे आ जाएगा, इसके अपोजिट में। इसका अपोजिट का मतलब, इसका अपोजिट का मतलब आपका कहां पर, कहां पे हुआ, यहां पे, इसके ठीक अपोजिट में, ठीक है, माइनस में। तो ये आपका क्या है, माइनस का we are है आपका। और यहां से फिर से हम लॉ ऑफ पैरेललोग्राम से इसको बना सकते हैं इस तरीके से, ठीक है, ये आपका हो गया ऐसे। और इनका रिजल्टेंट आपका कहां पे आएगा, इनका रिजल्टेंट आपका यहां पे आएगा। What is this, this is V Y R, ठीक है, ये वी why are हो जाएगा। तो यहां से ये वाला एंगल आपका फिर से कितना है, this is again 60 degree, और ये आपका कितना रहेगा, ये आपका 30 डिग्री रहेगा, ठीक है। तो ये आपका 30 डिग्री और ये आपका कितना है, 60 डिग्री है। <coughs> अब ये तो आपका फेजर हो गया किसका, लाइंस का, ठीक है। और पहले वाला जो आपका फेजर था वो आपका किसका था, फेज का था। ये आपको समझ में आया होगा कैसे आपने फेज से लाइन के अंदर कन्वर्ट कर दिया। अब हम इसमें कैलकुलेशन भी देख लेते हैं कि कैलकुलेशन आपकी क्या होती है। तो देखो यहां से सबसे पहले अगर मैं किसी भी एक को, एक सिग्नल को ले लीजिए, बाकी को आपका छोड़ दीजिए, सभी का आपका सेम रहेगा। मान लीजिए आपने इसको ले लिया है यहां से V R B, V R B आपका क्या है, ये हमें पता है, this is equal to line to line voltage. ये आपकी क्या है, लाइन टू लाइन वोल्टेज है V R B. So this is equal to, ये आपका किसके बराबर रहेगा, देखो ये आपका क्या है, this is equal to V R और प्लस माइनस का क्या है, वी बी है आपका, ठीक है। अब यहां से सेम हम ऐसे ही इसकी एनालिसिस करते हैं जब हम इसका मैग्नीट्यूड लेंगे, वी आर बी का मैग्नीट्यूड, तो यहां से आपका क्या आ जाएगा, अंडर रूट। देखो ये आपका इंपॉर्टेंट है, यहां से इसको, ठीक है, <clears throat> we are, we are का स्क्वायर, यहां से आपका क्या आ जाएगा, we are का स्क्वायर प्लस माइनस का वी बी का स्क्वायर प्लस माइनस का वी बी का square plus two times V R into V B और कोस एंगल बिटवीन, ठीक है, एंगल बिटवीन किस किस के बीच में एंगल आपका, angle between V R and minus का वी बी, ठीक है, इन दोनों के बीच में आपका क्या फेजर डिफरेंस है आपका, वो आपका यहाँ पे आएगा। अब यहां से मान लीजिए सभी के अंदर आपकी वोल्टेज क्या है, सेम है। लेट वी आर का magnitude this is equal to V Y का मैग्नीट्यूड, और ये आपका मैग्नीट्यूड में होता है भाई, डायरेक्ट नहीं होता, ये मैग्नीट्यूड में ही लेते हैं इसको, <clears throat> ठीक है। तो यहां से this is equal to V B और ये आपका किसके बराबर है, वीपीएच, फेज वोल्टेज के मान लीजिए इक्वल है आपका। तो फेज वोल्टेज के इक्वल होगा तो यहाँ से हम क्या पुट करेंगे, this is equal to under root, ये आपका क्या हो जाएगा, दिस इज वीपीएच का स्क्वायर प्लस ये भी आपका वीपीएच का स्क्वायर, ठीक है, तो टू टाइम्स वीपीएच का स्क्वायर प्लस टू टाइम्स यहाँ से भी आपका क्या हो जाएगा, this is VPH and this is VPH, so this is VPH का स्क्वायर। और कोस एंगल क्या है, वी आर और माइनस वीबी में, तो मैंने आपको बताया ये आपका माइनस वीबी यहाँ पे है, ठीक है, ये आपका माइनस का वीबी है, ये वाली जो आपकी लाइन है दिस इज माइनस का वीबी और ये आपका वी आर है, तो एंगल आपका कितना हो गया 60 डिग्री, तो कोस आपका कितना आ जाएगा यहाँ से 60 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ से this is equal to under root, under root VPH plus VPH plus two times VPH का स्क्वायर प्लस टू टाइम्स वीपीएच का स्क्वायर और कोस 60, कोस 60 कितना होता है one by two, so this is equal to under root two times VP, sorry two times VPH का स्क्वायर प्लस यहां से टू से टू कैंसिल और ये आपका क्या हो जाएगा वीपीएच का square, so this is equal to under root three times VPH का स्क्वायर और यहां से आपका क्या आएगा <coughs> this is equal to root three times VPH, यानी कि आपकी जो फेज वोल्टेज आपकी होती है वो लाइन वोल्टेज के कितने बराबर होती है, ये वी आर वीपीएच आपका क्या है, दिस इज लाइन वोल्टेज, तो V L it is equal to आपका क्या रहेगा, V L it is equal to under root three times VPH. ये आपका क्या होता है, रूट थ्री टाइम्स किसके बराबर होता है, फेज वोल्टेज के बराबर, ठीक है। <clears throat> तो इसका मतलब जो यहाँ पे आपकी लाइन वोल्टेज आप रिप्रेजेंट कर रहे हो ये रूट थ्री टाइम्स है, किसके रूट थ्री टाइम्स है आपकी, फेज वोल्टेज के रूट थ्री टाइम्स है, ठीक है। तो ये था आपका इसके, आ, फेज वोल्टेज और आपका किसके बारे में, लाइन वोल्टेज के बीच में रिलेशन। अब नेक्स्ट आपका क्या है, लाइन करंट और फेज करंट आपका लिखा हुआ है। तो ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यहाँ पे जो आपका लाइन करंट होगा वो आपका फेज करंट के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि आपका जो करंट लाइन से आ रहा है वही करंट आपका फेज में भी जा रहा है, तो इस वजह से लाइन करंट और फेज करंट आपके क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे फेज और लाइन के बीच में क्यों आपका डिफरेंस आया, क्योंकि हम फेज वोल्टेज किसको बोलते हैं, जब एक लाइन लेते हैं और दूसरा आपका न्यूट्रल होता है, जनरली हम उसी को फेज बोलते हैं। जैसे अगर हम अपने घरों की बात करें तो हमारे घर के अंदर आपका क्या होता है, हम एक तो लाइन का आपका कनेक्शन होता है और दूसरा आपका किसका होता है, न्यूट्रल का होता है, तो उन, उन दोनों को हम क्या बोलते हैं, फेज बोलते हैं। सिमिलरली ऐसे ही यहाँ पे हम इसको क्या बोल रहे हैं, फेज आपका बोल रहे हैं, ठीक है। तो phase current it is equal to line current आपका होता है, ठीक है। तो ये तो इसका, इसका रिलेशन हुआ। अब हम इसमें बाकी रिलेशन आपका देख लेते हैं और स्टार के अंदर क्या क्या होता है उन सभी को एक साथ लिख लेते हैं। तो स्टार के अंदर आपने क्या क्या देखा, देखो सबसे पहले हम इसका एक रफली आपका फेजर बना लेते हैं, फिर से एक आपका फेजर रफली बना रहे हैं भाई, ठीक है। यहाँ पे आपने देखा this is V R, this is V Y and this is V B, ठीक है। ये आपने यहाँ पे देखा था, sorry this is V B and this is V Y, उल्टा लिख दिया है, दिस इज वी वाई, ठीक है। ये आपने किया था अभी।
तो <clears throat> यहाँ पे वी बी और यहाँ पे आपका क्या है वी वाई. फिर उसके बाद में आपने देखा ये आपका माइनस का होता है, दिस इज माइनस का वी बी, ठीक है, और यहाँ पे आपका क्या रहता है, this is V R, sorry V R B, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आपका रहता है this is V Y B, और यहाँ पे आपका आ जाता है कौन सा, वी why are, ठीक है। ये आपने तीनों इससे पहले आपने देखे हैं। तो अब देखो इसके अंदर आपका क्या करेंगे हम, ये आपका कितना है, दिस इज 60 डिग्री, ये आपका कितना है, दिस इज 30 डिग्री, ठीक है। तो अब ये अगर आपका 30 डिग्री पे है तो ये आपको एग्जैक्ट 90 डिग्री पे नजर आ रहा होगा। देखो ये आपको एग्जैक्ट कितने पे नजर आ रहा है, 90 डिग्री पे। तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, यहाँ पे जो आपका फेज डिफरेंस है ये भी आपका कितना है, 120 डिग्री। सिमिलरली ये वाला भी फेज डिफरेंस आपका कितना रहेगा, 120 डिग्री रहेगा। और ये वाला भी सॉरी ये जो आपका फेज डिफरेंस है यहाँ से यहाँ तक, ये भी आपका कितना है, 120 डिग्री है। तो पहला कंक्लूजन हम स्टार कनेक्शन के अंदर क्या लिखेंगे, in star connection, star connection के अंदर फर्स्ट कंक्लूजन आपका star connection, in star connection, in star connection, star connection के अंदर आपका क्या रहेगा, स्टार कनेक्शन के अंदर the phase difference, phase difference between, between line voltages, line voltages are कितना फेज, सॉरी is कितना है आपका, is 120 degree, between line voltages is 120 degree, ठीक है। 120 डिग्री का आपका क्या है, फेज डिफरेंस है। या फिर हम बोले, phase difference between, phase difference between, between phase voltages, या फिर आपका फेज वोल्टेज के बीच में देखें तो phase voltage is also 120 degree, इनके बीच में भी आपका कितना रहता है, 120 डिग्री का ही फेज डिफरेंस आपका आता है। ये हमने इस फेजर से आपका देखा है। और आपने यहाँ पे क्या देखा, ये तो आपका हो गया first point. Second point, second point की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपने देखा है कि जो लाइन वोल्टेजेस आपकी होती हैं, line voltages this is equal to root three times phase voltages, root three times phase voltage, ठीक है। ये line voltage it is equal to root three times क्या रहती है, फेज वोल्टेज। और आपने यहाँ पे क्या देखा, तीसरा, तीसरा आपने देखा कि जो लाइन करंट होता है वही आपका क्या रहता है, फेज, फेज करंट होता है। तो यहां से नेक्स्ट आपका लिखेंगे line current, line current it is equal to आपका क्या रहेगा, फेज करंट आपका रहेगा, ठीक है। लाइन करंट और फेज करंट आपका क्या रहेगा भाई, सेम आपका आ जाएगा, ठीक है। अब यहां से एक और आपका फेजर बना लेते हैं, रफली फेजर आपका, और उसके अंदर आपका देखते हैं कि लैगिंग लोड पे और लीडिंग लोड पे आपका क्या होता है, ठीक है। तो अगर आपका देखो स्टार के केस में एक और कंडीशन है आपकी, फोर्थ कंडीशन, पहले उसको देख लेते हैं, उसके बाद में हम रफली फेजर बनाएंगे। तो अगर आपका बैलेंस्ड, बैलेंस्ड, लोड है आपका, तो उसके केस में आपका क्या रहेगा, तीनों का sum I R plus I Y plus I B, इन तीनों का सम आपका क्या रहता है, this is equal to zero, ठीक है। अगर न्यूट्रल के अंदर कोई करंट फ्लो नहीं कर रहा, इसका मतलब आपका सिस्टम बैलेंस्ड है, और अगर न्यूट्रल के अंदर आपका कोई करंट फ्लो कर रहा है तो इसका मतलब आपका सिस्टम क्या है, अनबैलेंस्ड है। तो यहाँ पे हम उसी को आपका इंट्रोडक्शन करते हैं, I R plus I Y plus I B this is equal to zero, ये आपका किसके लिए है, फॉर बैलेंस्ड सिस्टम, ये बैलेंस्ड के लिए है, ठीक है, ये बैलेंस्ड के लिए। अगर बैलेंस्ड होगा तो कोई करंट फ्लो नहीं करेगा आपका किसके थ्रू, न्यूट्रल के थ्रू, ठीक है। तो इसका मतलब यहां से हम लिख सकते हैं if, if neutral current, क्योंकि आपने क्या किया था स्टार के केस में, स्टार के केस में आपने क्या प्रोवाइड किया, एक बीच में न्यूट्रल भी प्रोवाइड किया है, ठीक है। तो न्यूट्रल, तो यहां से आपका I R आपका आ रहा है, ये करंट आपका आई बी है और ये करंट आपका आई वाई है। अगर इन तीनों का सम आपका जीरो हो जाता है according to condition of KCL, KCL क्या कहता है, sum of all the current at a node is zero. तो ये आपको क्या नजर आ रहा है, this is a node, और नोड के ऊपर आपके तीनों करंट जब मिलेंगे तो तीनों का करंट क्या होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए, ठीक है। और यहां से आपका न्यूट्रल है, तो अगर न्यूट्रल का करंट जीरो है तब तो आपका सिस्टम क्या है, if neutral current is balanced then the system is balanced, तब हम बोलेंगे सिस्टम आपका क्या है, बैलेंस्ड है। और अगर आपका न्यूट्रल का करंट जीरो नहीं है, if neutral current is not equal to zero, system is unbalanced, तब उस केस में सिस्टम आपका क्या रहेगा, अनबैलेंस रहेगा। ये केस आपका आगे जैसे हम मशीन्स के अंदर या फिर पावर सिस्टम के अंदर जब डिस्कस करेंगे, आपके फॉल्ट एनालिसिस पढ़ेंगे, तब आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपका है ये। तो ये आपका यहाँ से इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिएगा। वैसे तो इसके सारे के सारे पॉइंट ही आपके इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि थ्री फेज सिस्टम के अंदर ही हम मेनली एनालिसिस को पढ़ करते हैं। तो यहाँ से आपका देखो first second third and fourth, चार आपके पॉइंट हो गए। अब इसके बाद में फिफ्थ पॉइंट आपका लिखेंगे यहाँ पे। फिफ्थ पॉइंट में मैंने आपको बताया, फिर से आपका एक रफली फेजर डायग्राम बनाते हैं। तो यहां से आपका ये आपका क्या था, this is we are, और ये आपने यहाँ पे आपका बताया this is we are, और, अ, बी है आपका, यहाँ पे आपका क्या है, this is we. चलिए इसी, अ, अ, यहाँ से वी वाई बी, ठीक है, this is V Y B, और यहाँ से इसको हम बना लेते हैं भाई आपका कौन सा है, वी वाई आर, ये आपने यहाँ पे बनाया है, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका रफली इसको बना लेते हैं, इनको रफली बना लेते हैं, ये this is we, a, B और ये आपका क्या है, वी वाई है। <laughs> तो अगर आपका लोड क्या होगा, लैगिंग होगा, ठीक है, लोड क्या होगा, लैगिंग। तो लैगिंग का मतलब आपका ये हुआ कि अगर आपका लोड लैगिंग है तो लोड लैगिंग है तो सिंगल फेज के केस में कैसे होता है, <clears throat> single phase के केस में अगर ये we are है, अगर ये we are है तो करंट अगर आपका लोड अगर आपका लैगिंग है, यानी कि लोड जब आपका करंट आ रहा है तो लोड जब आपका लैगिंग होगा तो उसके केस में आपका क्या होगा, we are अगर आपका यहाँ पे है तो I R आपका यहाँ रहता है, यानी कि इससे पीछे रहेगा किसी ना किसी एंगल से, से this angle is phi. तो <clears throat> यहां से आपका क्या हो जाएगा, सेम आपका यहां से आपका I R आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब यही I R आपका कौन सा है, this is also line current, This is also line current. तो यहाँ पे आपका फेज डिफरेंस कितना हो गया, this phase difference is thirty plus five, ठीक है, ये आपका क्या हो जाता है थर्टी प्लस फाइव। और अगर आपका लीडिंग लोड है, पहले इसी को कंप्लीट कर लेते हैं, अगर आपका यहाँ पे सिमिलरली यहाँ पे आपका रहेगा this is आई बी, और यहाँ पे आपका क्या रहेगा भाई इससे पीछे, तो यहाँ पे आपका आई वाई आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका एंगल कितना होगा, this is also thirty plus five, क्योंकि ये वाला एंगल आपका थर्टी होता है, this angle is thirty, और तो ये आपका क्या हो जाएगा थर्टी प्लस फाइव। तो तीनों के केस में आपका क्या होगा थर्टी प्लस फाइव पे रहेगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे in case of, in case of lagging load, कौन से लोड में, लैगिंग लोड के केस में, in case of lagging load, ठीक है, the angle between, angle between, angle between line voltage, line voltage and line current, and line current, line voltage और लाइन करंट के बीच का जो एंगल है is always, is always thirty plus five, ठीक है। ये आपका हो गया फिफ्थ पॉइंट। ऐसे ही अगर हम सिक्स्थ पॉइंट की बात करूं तो सिक्स्थ पॉइंट के केस में अगर हम लीडिंग लोड लेते हैं तो लीडिंग के केस का मतलब आपका क्या हुआ, अगर यहाँ पे सिंगल फेज की बात करें तो यहाँ पे वी आर है, तो ये आपका क्या रहता है दिस इज आई आर, ठीक है। तो इस बार ये वाला आपका एंगल क्या हो जाएगा फाइव। तो इस बार <clears throat> अगर हम लीडिंग के केस में बात करें, ये तो आपका कौन सा केस है भाई, लैगिंग का केस है, this is the case of lagging. अब लीडिंग के केस की अगर हम बात करें तो ये आपका तीन आपके हो गए, यहाँ पे आपका क्या है दिस इज वोल्टेज, ये आपके लाइन वोल्टेजेस हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या रहेगा this is V, V R B, ये आपका वी आर बी है, this is V Y B, और यहाँ पे आपका क्या है वी why are, ठीक है। तो लीडिंग के केस में आपका लोड कहाँ पे आ जाएगा, देखो इससे आगे रहेगा, ये वी आर है आपका, वी आर से आगे यहाँ यानी कि यहाँ पे, तो ये आपका क्या हो जाएगा आई आर. सिमिलरली यहाँ पे दिस इज आई बी, और यहाँ पे इन दोनों के बीच में आपका क्या हो जाएगा आई वाई, ठीक है, इस तरीके से। तो देखो ये वाला जो एंगल था आपका, आपने बताया ये एंगल आपका कितना होता है, this angle is thirty degree, this angle is thirty degree, और ये वाला एंगल आपका कितना है फाइव। तो इसका मतलब ये वाला जो एंगल आपका बचा, यानी कि इन दोनों के बीच में वी आर बी और I R के बीच में ये एंगल आपका कितना हो जाएगा थर्टी माइनस का फाइव। सिमिलरली ये वाला एंगल भी आपका कितना है थर्टी माइनस का फाइव। ऐसे ही ये वाला जो एंगल है this is also thirty minus five. तो इसका मतलब आपका क्या हुआ, in case of, in case of, in case of leading load, leading load के केस में, in case of leading load angle between, angle between line voltage, line voltage and phase voltage, oh sorry, line voltage and line current, line current is always, is always thirty minus five, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके कुछ पॉइंट हुए, और आपके क्या-क्या पॉइंट हुए, तो एक पॉइंट हम ये भी बता सकते हैं, देखो कि यहाँ पे आपकी जो वोल्टेज होगी, यहाँ पे ये आपकी कौन सी वोल्टेज है, फेज वोल्टेज है, V R, this is V Y, oh sorry this is V B and this is V Y, ठीक है। ये आपका वी बी है, तो इसको बी कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, दिस इज वीबी। अब यहाँ से एक तो आपकी ये तो आपकी होगी, आ, कौन सी voltage, these are your phase voltage, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे एंड ये this, so this is like this. इसको कंप्लीट बना लेते हैं और ये इनका होगा line voltage, these are the line voltages. This is V R B, this is V B Y and this is V Y R, ठीक है। तो यहाँ से हम बता सकते हैं कि जो आपकी लाइन वोल्टेज और आपकी फेज वोल्टेज है इनके बीच में कितना फेज डिफरेंस है, 30 डिग्री। तो यहाँ से नेक्स्ट आपका पॉइंट हम इसमें लिखेंगे, शायद 6 पॉइंट हो चुके थे, सेवंथ पॉइंट। तो सेवंथ पॉइंट हम यहाँ से लिख सकते हैं the phase difference, the phase difference, the phase difference between line voltage and phase voltage, line voltage and phase voltage is, कितना फेज डिफरेंस आपका इज 30 डिग्री, ठीक है। और उसी से आपका कितना होता है 30 प्लस फाइव या 30 प्लस फाइव लैगिंग और लीडिंग लोड के केस में, ये हमने देखा है अभी। अब नेक्स्ट पॉइंट इसके अंदर हम निकालते हैं आपकी पावर, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आपका रखेंगे, अ, सेवंथ, एट्थ पॉइंट, एट्थ पॉइंट, ठीक है। तो एट्थ पॉइंट के अंदर हम यहाँ पे आपका लिखते हैं what is the active power. So active power, active power P of three phase. तो थ्री फेज पावर आपकी क्या होती है, this is equal to 3 into individual phase power, ठीक है। हर एक फेज की अलग-अलग पावर क्या रहेगी, जैसे अगर आपका टू फेज का है तो 2 इंटू इंडिविजुअल फेज पावर करेंगे, तो यहाँ से आपका आ जाएगा 3 इंटू इंडिविजुअल फेज पावर, ठीक है। So this is equal to 3 into, अब इंडिविजुअल फेज की पावर क्या होती है, एक फेज की पावर हमें पता है, हम लिखते हैं V P H I P H into cos phi, और ये फाई आपका किस किस के बीच में एंगल है, वीपीएच और आईपीएच के बीच का एंगल है, ठीक है। तो यहाँ से अब देखो 3 un-, uh, into under root VPH है आपका, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, दिस इज इक्वल टू, यहाँ से भाई this is 3 into what is VPH, VPH आपकी क्या होती है, this is V L divided by root three, ये आपका क्या होता है V L divided by root three. I P H it is equal to I, और यहाँ पे आपका क्या रहेगा cos phi. So this is equal to root three V L I L cos phi, ठीक है। ये आपकी क्या हो जाएगी, what is this, this is your active power. अब हम इसमें देखते हैं एपरेंट पावर, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका आएगा, नेक्स्ट आपका, अ, सेवंथ, और ये आपका क्या हो गया, sorry eighth, this is ninth point. तो एपरेंट पावर, <coughs> एपरेंट पावर, ठीक है। एपरेंट पावर से पहले हम इसके अंदर आपका सॉरी रिएक्टिव पावर आपका देख लेते हैं, फिर उसके बाद में आपका देखेंगे एपरेंट पावर। तो यहाँ से पहले आपका देखते हैं रिएक्टिव पावर को। सो रिएक्टिव पावर, तो रिएक्टिव पावर आपकी क्या होती है, Q three phase, Q of three phase, this is equal to 3 into individual, individual phase Reactive power, individual phase की रिएक्टिव पावर क्या रहेगी। तो यहाँ से इसको हम लिखेंगे this is three into, uh, V P H, I P H और ये आपका क्या होता है साइन फाई, ठीक है। और इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, दिस इज इक्वल टू, इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ भाई root three into root three V P H, ठीक है। रूट थ्री को आपने दो पार्ट्स में डिवाइड किया और यहाँ से आई पी एच को मैं लिख सकता हूँ I L और ये आपका क्या हो जाएगा sine phi. So this is equal to root three. अब ये आपका क्या है, this is V P, uh, sorry V L, so root three V L I L sine phi, ये आपका रहता है थ्री फेज के केस में, ठीक है। अब नेक्स्ट आपका क्या आ जाएगा, नेक्स्ट आपका tenth, this is apparent power. इस बार आपका लेंगे एपरेंट पावर, एपरेंट पावर, और ये आपका क्या होता है S of three phase. So this is equal to, ये आपका क्या होता है भाई under root P square plus Q square, और <coughs> इन दोनों का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से under root, under root three V L I L cos phi का square plus under root three V L I L sine phi का होल स्क्वायर, ठीक है। ये आपका आ जाएगा यहाँ से, और इसको जब हम ओपन करेंगे तो यहाँ से आपका सिर्फ निकलेगा under root three V L into I L, और इसकी यूनिट क्या रहती है वी ए, और इसकी यूनिट क्या होती है वी ए आर, ठीक है। और इसकी यूनिट क्या होती है भाई वाट, ठीक है। इन तीनों की अलग-अलग यूनिट होती है, V A R, V A आपकी इसकी होती है। तो ये मैंने आपको बताया भाई यहाँ पे आपका इस तरीके से होता है। अब यहाँ पे एक पॉइंट और भी है आपका इंपॉर्टेंट, देखो जब हम, अ, three V P H into I P H cos phi लिखते हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये सिर्फ आपका तब होता है जब आपका कौन सा लोड हो, only for, only for balanced condition. ये आपके कौन सी कंडीशन में रहेगा, बैलेंस्ड कंडीशन के अंदर आपका आएगा, ठीक है। अगर आपकी अनबैलेंस्ड कंडीशन होगी तो हम ये वाला यूज करते हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे ये वाला यूज करेंगे और यहाँ पे ये वाला यूज करते हैं। हम कभी भी ऐसा नहीं करते three V P H into I P H, क्योंकि आपने देखा कि ये जो आपका होता है V L it is equal to under root three V P H, ये सिर्फ आपका तभी आता है जब आपकी कंडीशन किसकी हो, only for when condition is balanced. तो ये सिर्फ आपका बैलेंस की कंडीशन पे आता है, यानी कि जब आपका फेज डिफरेंस यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया ये 60 डिग्री हो, ये 30 डिग्री हो, इसी तरीके से, तो इसको बैलेंस की कंडीशन बोलेंगे। तो ये सिर्फ आपका तब आता है जब आपकी बैलेंस की कंडीशन होती है, ठीक है। तो इसीलिए जब भी आप थ्री फेज का यूज करेंगे तो हमेशा आप क्या यूज करेंगे, root three V L into I L, हमेशा ये यूज करते हैं हम आपका, ठीक है। कभी भी ऐसा नहीं लिखते P it is equal to three V P H I P H cos phi, ठीक है। वो अपने आप आ जाएगा अगर आपका बैलेंस होगा तो अपने आप आपका ले लेगा कि आपका जो लाइन वोल्टेज होती है वो under root three V P H होती है, ठीक है। तो under root three V P H आपकी कब रहेगी, only when condition is balance. तो ये आपका इंपॉर्टेंट है और इसको हमेशा याद रखिए कि ये सिर्फ आपका तभी आएगा जब आपकी कंडीशन क्या रहेगी, बैलेंस की कंडीशन। अदरवाइज आपको पावर्स के कौन से फॉर्मूले यूज करने हैं, जो ये डिराइव्ड फॉर्मूले हैं आपके, ठीक है। यानी कि under root three V L I L, यहाँ पे under root three V L I L cos phi, यहाँ पे साइन फाई, और ये आपका under root three V L into I L. तो ये था आपका पावर के रिगार्डिंग। अब हम इसमें एक और आपका पॉइंट आपका ऐड कर लेते हैं, क्या कि अगर मान लीजिए आपने क्या किया भाई, आपने बोला मैं तो इसको रेफरेंस नहीं लूंगा, इसको मैं जीरो डिग्री पे नहीं लूंगा, मैं तो बताऊंगा भाई ये आपका जीरो डिग्री है, ठीक है, हमने ले लिया। आपने बताया भाई मैं आपका लूंगा क्या कि <clears throat> लाइन वोल्टेज को मैं जीरो डिग्री पे लेना चाहता हूं, यानी कि लाइन वोल्टेज को मैं किस पे लेना चाहता हूं, रेफरेंस पे लेना चाहता हूं, तब क्या कंडीशन होगी। तो लाइन वोल्टेज को रेफरेंस सिलेक्ट करने पे, अगर हम लाइन वोल्टेज को रेफरेंस सिलेक्ट करते हैं, if line voltage if line voltage is selected as reference, अगर हम इसको कैसे सिलेक्ट कर लें, इज सिलेक्टेड एज रेफरेंस, ठीक है, इसको रेफरेंस सिलेक्ट करने पे आपका क्या आएगा, देखो when line voltage is selected as reference, तब आपका क्या होगा, यहां पे V R B, V R B, सबसे पहले हम इसकी इंस्टेंटेनियस वैल्यू लिखते हैं, दिस इज इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, this is V M sine omega T. आपने बताया रेफरेंस यहां पे सिलेक्ट किया है, यानी कि इसको आपने क्या मान लिया है, दिस इज जीरो डिग्री, तो इसको हम लिखेंगे V, sorry root three V M, यहां से root three V M, root three से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जो आपका पहले था, V M sine omega T, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट आपका आ जाएगा V, V B Y, V B Y this is equal to root three V M sine omega T minus का 120 डिग्री। ये अब आपका कहाँ पे है, ये अगर आपका जीरो डिग्री पे है तो ये इससे 120 डिग्री पीछे है, ये आपका माइनस का 120 डिग्री है, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं इसकी बात करूं तो ये आपका कितना हो जाएगा, दिस इज माइनस का 240 डिग्री, ठीक है। तो यहां से नेक्स्ट आपका V Y R, V Y R को मैं लिखूंगा this is root three V M sine omega T minus कितना आपका 240 डिग्री, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं ऐसे। तो ये आपके होगी क्या, this are your instantaneous values, ठीक है। अगर हम फेज वोल्टेज की बात करें, if sorry phase voltage instantaneous value, तो उस वक्त जब आपका यहां पे लाइन वोल्टेज आपका क्या होगा, when line voltage is selected as reference, जब लाइन वोल्टेज को आपने सिलेक्ट किया रेफरेंस, तो लाइन वोल्टेज की तो इंस्टेंटेनियस वैल्यू ये आ जाएंगी, और फेज वोल्टेज की उस टाइम पे क्या रेफरेंस, क्या वैल्यूज आपके आएंगी, phase voltage instantaneous values, instantaneous value when line voltage is reference, when जब लाइन वोल्टेज आपका क्या होगा, when line voltage is reference, ठीक है, तब आपका ये क्या रहेगा। तो यहां से हम सबसे पहले आपका लिखेंगे वी आर के बारे में, तो वी आर आपका क्या है, वी एम है आपका into sine omega T minus का 30 डिग्री, क्योंकि ये आपका कहां पे है, माइनस का 30 डिग्री, यानी कि ये इससे 30 डिग्री पीछे की तरफ है, ठीक है, 30 डिग्री पीछे आपका, तो इस वजह से आपका क्या हो जाएगा, दिस इज, ये आपका क्या हो जाएगा यहां से omega T minus thirty degree. फिर उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा, वी, नेक्स्ट आपका क्या है, this is V B, V B, V B it is equal to V M sine omega t minus का 120 डिग्री है आपका और माइनस का 30 डिग्री। भाई ये आपका माइनस का 120 डिग्री यहाँ से है और इससे 30 डिग्री पीछे है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ V M sine omega t minus 150 degree, ठीक है। नेक्स्ट आपका what is V C और सॉरी we are, ये यहाँ से इसका रेफरेंस नहीं, this is V C, it is equal to V M sine omega t minus का 240 डिग्री माइनस का 30 डिग्री। ये पहले इससे आपका पीछे है टू माइनस का 240 और ये आपका क्या हो जाएगा, this is, uh, minus का 30 डिग्री, तो ये आपका आ जाएगा this is V M sine two seventy, sorry sine omega t minus का 270 डिग्री, ठीक है। 270 डिग्री को हम और क्या लिख सकते हैं, देखो ये दोनों आपके क्या रहेंगे, यहाँ से 120 डिग्री है तो 120 डिग्री से ये 30 डिग्री कम हो गया और यहाँ से आपका ये आपका क्या बनेगा राइट एंगल, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या बनेगा राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री। तो इसको मैं लिख सकता हूँ V M sine omega t minus का सॉरी प्लस का 90 डिग्री, ठीक है। तो ये हम इसको लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ से ये तो आपकी होगी when this is selected as a reference, तो इसकी वैल्यूज को हम ऐसे चेंज कर देंगे इस हिसाब से। अब हम यहाँ से इसकी वैल्यू आप अगर आपका जानना चाहें कि इसकी वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है, तो उसके लिए हम इसको कैसे करते हैं, देखो यहां से इसको हम अब हम लिखेंगे this is, आ, यहां से वी एम, वी एंगल कहां पे है, माइनस का 30 डिग्री पे है, ये वी एंगल माइनस का 150 डिग्री पे है और ये आपका वी एंगल प्लस 90 डिग्री पे है। तो इसको मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर सकता हूं, ठीक है। तो ये इसकी वैल्यूज हो जाएंगी। अब अगर हम इसको आगे भी, आ, फर्दर प्रोसीड कर सकते हैं, इसको कैसे प्रोसीड करेंगे, तो उसके लिए आपका क्या है, यहाँ पे, आ, this is minus thirty degree, this is minus one fifty degree and this is ninety degree. Similarly this is, this is root three V angle zero degree, इसको लिखेंगे root three V angle minus का one twenty degree and this is root three V और एंगल आपका कितना है, माइनस का टू फोर्टी डिग्री है। तो इसको हम ऐसे लिखेंगे। अब देखो यहां से आपकी एक फॉर्म होती है पोलर फॉर्म, ठीक है, एक आपकी क्या होती है पोलर फॉर्म और एक आपकी होती है रेक्टेंगुलर फॉर्म। तो देखो जब हम करते हैं, मैंने आपको पहले भी बताया है एसी एनालिसिस के अंदर cos theta plus j sine theta this is equal to, इसका जो मैग्नीट्यूड होगा this is under root cos square theta plus sine square theta, और यहां से एंगल आपका क्या हो जाता है tangent inverse imaginary divided by real part. So this is equal to one angle theta. तो इस फॉर्म को आपका कौन सी फॉर्म बोलते हैं, इस फॉर्म को बोलते हैं आपकी कौन सी फॉर्म है ये, sorry rectangular form, this is rectangular form. और नीचे वाली जो फॉर्म आपकी आई है इसको बोलते हैं आपका पोलर फॉर्म, ठीक है। ये शायद आपका पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, तो आप इसके लिए एसी एनालिसिस भी देख सकते हो। और जितने भी मैंने आपको एनालिसिस यहाँ पे मोस्टली बताई है, एसी एनालिसिस के अंदर मैंने आपका एक लेक्चर बनाया इंट्रोडक्शन के अंदर, वहां पे मैंने आपको पूरे ट्रिग्नोमेट्रिक आपका जो जो यूज होता है पूरी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के अंदर, उसका सारे सभी का आपका बेसिक बताया हुआ है, तो आप वहाँ से भी इसको देख सकते हो। तो यहाँ से आपका देखो, तो ये आपकी कौन सी फॉर्म होगी, रेक्टेंगुलर फॉर्म, और one angle theta, this is called polar form. इसको बोलते हैं आपकी कौन सी फॉर्म है, ये पोलर फॉर्म है। तो इसको हम पोलर फॉर्म के अंदर कैसे लिखेंगे, सबसे पहले वी आर बी को, वी आर बी को this is equal to root three V, और यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, this is sine, sorry cos zero degree, cos zero degree plus J sine zero degree, ठीक है। So this is equal to cos zero कितना होता है वन, और जे साइन जीरो कितना होता है zero, so this is equal to root three V, ठीक है। अब यहाँ से नेक्स्ट आपका V B Y, V B Y को मैं कैसे लिख सकता हूँ, root three V into cos one twenty degree plus J sine one twenty degree, ठीक है। इसको मैं ऐसे कर सकता हूँ, सॉरी माइनस है आपका, तो यहाँ पे बीच में माइनस आ जाता है, ठीक है, ये आपका ध्यान रखना आपको। <coughs> So this is equal to, ये आपका क्या होगा, कोस 120 क्या होता है, कोस 120 सेकंड क्वाड्रेंट में चला गया, और सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर कोस आपका नेगेटिव होता है, ठीक है, और नेगेटिव कितना, माइनस का वन बाई टू, तो इसको लिखेंगे root three V into minus का वन बाई टू, और यहाँ से माइनस साइन 120 आपका कितना होता है, साइन 120 भी साइन 120 सॉरी पॉजिटिव होता है, सो this is minus का जे, और इसकी वैल्यू होती है root three by two, so ठीक है। तो यहाँ से आपका इसको जब हम ओपन करेंगे तो यह, ये आपका देगा, this is we को बाहर ले लीजिए, this is minus का रूट थ्री बाई टू, और यहाँ से माइनस का जे थ्री बाई टू, यानी कि ये आपका देगा v into minus zero point eight six six minus J, और यहाँ से जीरो, सॉरी वन पॉइंट फाइव, ठीक है, वन पॉइंट फाइव। तो इसको जब हम आपका कैलकुलेट करेंगे वापस आपका कितना दे देगा ये एंगल में आपका, हाँ, माइनस का 120 डिग्री। तो ये आपका था वी बी वाई। सिमिलरली हम निकाल सकते हैं वी why are की वैल्यू। वी why are के केस में root three V into cos two forty, और इसको हम लिख सकते हैं प्लस का 120, तो प्लस का 120 कर दीजिए, because this is equal to root three V, angle आपका कितना है प्लस वन ट्वेंटी। अब तो आप समझ ही गए होंगे क्यों इसको हम प्लस वन ट्वेंटी बोल रहे हैं। तो cos one twenty plus J sine one twenty, तो इस बार आपका क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव आ जाएगा। कोस 120 बस यहाँ पे चेंज करना है, सो this is minus का, सॉरी यहाँ पे वी और अंदर आपका जाएगा तो माइनस का zero point eight six six plus J one point five, ठीक है। देखो अब यहाँ से आपका सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तीनों का सम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तीनों का सम क्या होना चाहिए, जीरो। तो यहाँ से आप देखो दिस इज रूट थ्री और यहाँ से माइनस का जे थ्री बाई टू है और यहाँ पे आपका plus J by three by two यानी कि माइनस जे वन पॉइंट फाइव और प्लस जे वन पॉइंट फाइव एक दूसरे को क्या कर देते हैं, कैंसिल आउट कर देते हैं। और ये आपका क्या है, this is minus root three by two और ये भी आपका minus root three by two और ये प्लस रूट थ्री है, तो इन तीनों का सम आपका क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यानी कि अभी भी ये सिस्टम आपका क्या है, बैलेंस्ड है। अब हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ से वी आर की वैल्यू आपकी क्या है, V R this is equal to, आपने लिखा V angle minus thirty degree, तो वी को आपका बाहर लेंगे, माइनस थर्टी डिग्री का मतलब आपका क्या हो गया, कोस माइनस का थर्टी डिग्री और माइनस का जे sine thirty degree, ठीक है, ये एंगल में है भाई, क्योंकि इसका माइनस थर्टी डिग्री बाहर आएगा तो बाहर माइनस हो जाएगा। So this is equal to root three by two और यहाँ से माइनस का जे वन बाई टू, ठीक है। तो ये आपकी आ जाएगी we are की वैल्यू। फिर हम निकालते हैं वी बी की वैल्यू, यहाँ से आपका चेक भी हो जाएगा कि क्या आपका सही है कि नहीं। तो V B it is equal to V और यहाँ से आपका कितना आ जाएगा कोस, अब एंगल आपका कितना है माइनस का 150 डिग्री, कोस 150 डिग्री, कोस के अंदर प्लस ही रहेगा, यहाँ पे माइनस हो जाएगा जे साइन 150 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ से कोस 150 डिग्री आपका कितना होता है, कोस 150 डिग्री आपका होगा, अ, under root three by two, लेकिन नेगेटिव का, तो we minus का रूट थ्री बाई टू और यहाँ से आपका कितना आ जाएगा माइनस का जे और ये आपका क्या होता है वन बाई टू, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। फिर उसके बाद में V C it is equal to आपका क्या है, this is V angle 90 degree है, तो this is cos 90 और यहाँ पे प्लस का जे साइन 90 डिग्री, क्योंकि बीच में आपका क्या है प्लस का आपका सिंबल है। So this is equal to cos 90 आपका क्या होता है जीरो जीरो और यहाँ से आपका क्या रहेगा सिर्फ जे। अब यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो भाई, ये माइनस का जे वन बाई टू और ये माइनस का जे वन बाई टू क्या हो गया, माइनस का जे आपका हो जाएगा दोनों का सम, और ये प्लस जे है ये आपका कैंसिल आउट कर देगा। सिमिलरली ये under root three by two है और ये माइनस का under root three by two है, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। तो ये था आपका किसके रिगार्डिंग, Star connection के रिगार्डिंग मैंने आपको सब कुछ बताया है। अब हम आपका नेक्स्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे what is the relation in, uh, delta connection, यानी कि फेज वोल्टेज, लाइन वोल्टेज और लाइन वोल्टेज और लाइन करंट के बीच में आपकी क्या रिलेशन होती है in case of delta connection, ठीक है। तो, अ, इस लेक्चर के अंदर बस इतना ही। अगर आपको इसी लेक्चर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप हमारी ऐप google play store से Download कर सकते हो और, अ, आप वहाँ पे, अ, आप हमें मैसेज भेजिए और मैसेज के बाद में आपको ग्रुप के अंदर ऐड कर देंगे ताकि आप बाकी स्टूडेंट्स के साथ में मिल सकें। और, अ, और बाकी सब्जेक्ट्स के लिए भी आप, अ, अ, हमारी इस ऐप को प्रेफर कर सकते हो। Thank you, thank you so much.